નમો અરિહંતાણમ, નમો સિદ્ધાણમ, નમો આયર્યાણમ, નમો ઉવજ્ઝાયાણમ, નમો લોએ સવ્વસાહુણમ. એસો પંચણમુક્કારો સવ્વ પાવપણાસણો મંગલાણં ચ સવ્વેસિં પરમં હવૈ મંગલમ. ॐ નમો અરિહંતાણમ. મહાદેવ્યા કુક્ષિરત્नं શબ્દજીતર્વાત્મજં Rajchandra મ અહં વંદે તત્વલોચનદાયકમ. જે સ્વરૂપ સમજાવિના પામ્યો દુઃખ અનંત, સમજાવ્યું તે પદ નમો શ્રી સદ્ગુરુ ભગવન. પરાત્પર ગુરુવે નમઃ. પરંપરાચાર્ય ગુરુવે નમઃ. પરમ ગુરુવે નમઃ. સાક્ષાત પ્રત્યક્ષ સદ્ગુરુવે નમો નમઃ. અનંત અનંત ભાવ ભેદથી ભરેલી ભલી અનંત અનંત નાય નિક્ષેપે વ્યાખ્યાની છે. સકલ જગત કારિણી હારિણી મોહ તારિણી ભવાબ્ધિ મોક્ષ ચારિણી પ્રમાણી છે. ઉપમા આપ્યાની જેને તમારા ખવિતે વ્યર્થ આપવાથી નિજ માતી માપાઈ મેં માની છે. અહો Rajchandra બાળ ખ્યાલ નથી પામ જીનેશ્વર તણી જાણી તેણે જાણી છે. ગુરુરાજ તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે.
જય સદગુરુ, જય જય. તત્વ ચર્ચામાં પરમ તત્વજ્ઞ Shrimad Rajchandra Vachanamrut Patrank 493. અનન્ય શરણના આપનાર એવા શ્રી સદગુરુદેવને અત્યંત ભક્તિથી નમસ્કાર. ચોથું પદ, આત્મા ભોગતા છે. જે જે કંઈ ક્રિયા છે તે તે સર્વ સફળ છે, નિરર્થક નથી. જે કંઈ પણ કરવામાં આવે તેનું ફળ ભોગવવામાં આવે એવો પ્રત્યક્ષ અનુભવ છે. વિષ ખાધાથી વિષનું ફળ, સાકર ખાવાથી સાકરનું ફળ, અગ્નિસ્પર્શથી તે અગ્નિસ્પર્શનું ફળ, હિમને સ્પર્શ કરવાથી હિમસ્પર્શનું જેમ ફળ થયા વિના રહેતું નથી, તેમ કષાયાદિ કે અકષાયાદિ જે કંઈ પણ પરિણામે આત્મા પ્રવર્તે તેનું ફળ પણ થવા યોગ્ય જ છે અને તે થાય છે. તે ક્રિયાનો આત્મા કર્તા હોવાથી ભોગતા છે. આત્માનું કર્તાપણું જાણ્યું, હવે ભોગતાપણું. આત્મા ભોગતા છે. भोगना का मतलब क्या होता है? यस, अनुभव करना, उसका नाम भोगना। जैसे हमने असाता का, असाता को भोगा, तो कैसे कि हमने असाता का वेदन किया, अनुभव किया। कर्म का अनुभव करके हम कर्म को भोगते हैं। ऐसे ही प्रत्येक चीज का अनुभव करके हम उसको भोगते हैं। तो वास्तव में भोगता क्या है वो बताएंगे कि हम किसका अनुभव करते हैं और किसका अनुभव नहीं करते। वास्तव में हम किसको भोगते हैं। तो यहां पर बताए कि જે જે કઈ ક્રિયા છે તે તે સર્વ સફળ છે.
सफल मतलब फल सहित, रिजल्ट सहित। प्रत्येक क्रिया का रिजल्ट है अपना। कोई भी क्रिया, यहां क्रिया का अर्थ भाव, परिणाम, ये क्रिया का अर्थ है। इधर से उधर जाने का नाम यहां क्रिया नहीं है। तो हम जो जो भाव करेंगे उसका फल है। सफल, सफल से बना सफलता। अपन कहते हैं ना, इस काम में हमको सफलता मिली, मतलब क्या मिला हमको? फल मिला। जो चाहा था वो मिला, उसका नाम फल कहलाता है। अथवा उस भाव को करने का जो फल होता है वो मिल गया हमको, तो वो सफल। तो प्रत्येक क्रिया, प्रत्येक भाव, प्रत्येक परिणाम है वो सफल है, अर्थात भाव सहित है। कोई भी फल के बिना नहीं रहता। ऐसा तीन काल में त्रिकालिक सिद्धांत है ये। अगर हम कोई भाव करें और उस भाव का फल न हमको नहीं मिले तो ये दुनिया उलट पुलट हो जाए। उसका फल बनता ही है, उस भाव का फल बनता है, पर हम उसको किस प्रकार से वेदन करते हैं उसके ऊपर डिपेंड है। કર્મો કર્યા જે આપણે ભૂતકાળમાં જન્મો લઈ, તે કર્મનો ફળ ભોગવ્યા વિણ માર્ગ એકે છે નહીં. પરનું કરેલું કર્મ જો પરિણામ આપે મુજને, તો મુજ કરેલા કર્મનો સમજાય નહીં કંઈ અર્થ નહીં. तो भूतकाल में हमने जो जो कर्म किए हैं, वर्तमान में जो जो कर्म कर रहे हैं, भविष्य काल में जो कर्म करेंगे, कर्म मतलब भाव, आत्मा का कर्म भाव है और कोई नहीं है। कर्म मतलब ऐसा नहीं समझना ज्ञानावरण दर्शनावरण पुद्गल नहीं कर रहे हम, वो तो कल समझ में, कल समझा ही कर्तापना। हम ज्ञानावरण आदि कर्मों को नहीं करते हैं, हम अपने भाव को करते हैं। तो वो भाव ही यहाँ कर्म है, उसी का नाम क्रिया है।
तो हम जो जो भाव करते हैं उस भाव के अनुरूप संस्कार बनते हैं और उन संस्कारों का उदय कालांतर में आता है और फिर से वो भाव कराता है, यही फल है उसका, और कोई फल नहीं है। बाहर का, बाहर की जो सामग्री है वो फल नहीं है कर्म का। जैसे ऐसा कहते हैं कि आप पुण्य करो तो आपको बहुत सारी भोग सामग्री मिलेगी, आपको स्वर्ग मिलेगा। तो किसी के पास बहुत सारी भोग सामग्री है, स्वर्ग भी है, सब है, परंतु अगर वो स्वर्ग में रह करके संतुष्ट नहीं है तो क्या उसको उसके पुण्य कर्म का फल मिला कि नहीं मिला? इसलिए पुण्य का फल सामग्री नहीं है, पुण्य का फल संतुष्टि है। तब जाके अगर वो संतुष्ट है तब जाके कहा जाएगा कि इसको पुण्य का फल मिला। तो पाप और पुण्य है वो संतुष्ट, मन की संतुष्टि और असंतुष्टि पर है, न कि बाहर की सामग्री पर है। देखो आप, हमने बहुत पुण्य किया था ना, आज वो घर महल આવા નોકરો આ બધા મળ્યા છે। तो वो तब तक ही पुण्य की सामग्री है जब तक उनसे अपने को संतुष्टि है, तब तक वो अपने पुण्य की सामग्री है, अर्थात उसका नौकर्म है, नहीं तो नहीं है, नहीं तो वो अपने पुण्य कर्म का फल नहीं है। समझ में आ रहा है? इसलिए पुण्य का फल क्या है? संतुष्टि, सामग्री नहीं। परंतु सामग्री से संतुष्टि होती है, इसलिए वो उसका निमित्त है। आप, हमने पुण्य भाव किया था, पवित्र भाव का फल ये होता है कि हमारे आत्मा में सुख होगा। और अपने घर में दो गाड़ियां हैं, सुख नहीं है, तो पुण्य का फल है कि नहीं? वो गाड़ियां। अपने राजमहल है, सुख नहीं है, वो पुण्य का फल है कि नहीं? क्योंकि सुख नहीं हो रहा है ना। जिस समय उस गाड़ी से और उस घर से सुख होगा तब वो उस कर्म के फल की सामग्री निमित्त बनेगा, नहीं तो अभी तो वो केवल परिग्रह है। समझ में आ रहा है? वस्तु परिग्रह और पुण्य सामग्री, इन दोनों में बड़ा अंतर है। जब वो हमें सुख देती है तो वो हमारी पुण्य सामग्री हो जाती है, और जब वो हमको सुख नहीं दे रही है तो वो मात्र परिग्रह है, पुण्य की सामग्री भी। इसलिए हर समय हर वस्तु पुण्य की सामग्री नहीं हुआ करती है। जब वो सुख नहीं दे रही तो वो अपने लिए परिग्रह बन गई, और कभी-कभी तो वही सामग्री दुख का कारण बन जाती है। पाप का उदय आता है ना, वही सामग्री दुख का कारण बन जाती है। वही गाड़ी पहले पुण्य के निमित्त से मिली थी, उदय के निमित्त से सामग्री मिली थी, उसी से जब एक्सीडेंट होता है तो क्या होता है, वो सामग्री तो वही की वही है, पर वहाँ बदल गया, आपके पाप का उदय आया, वो ही सामग्री पाप रूप कन्वर्ट हुई है। वो पाप कर्म का दुख देने में निमित्त होगी। और अगर उस समय भी आप दुखी नहीं हो तो वो आपको दुख देने में भी निमित्त नहीं है, वो आपके असाता की सामग्री भी नहीं बनेगी आपकी उस समय, क्योंकि दुख हो तो हो ना, दुख तो हो ही नहीं रहा है। तो वास्तव में भाव है वो फल है। तो हम जो जो भी भाव करते हैं उस भाव के फलस्वरूप उस भाव के संस्कार बनते हैं आत्मा में, और वो संस्कार है वो कालांतर में उदय आते हैं। उस जब उदय आता है तो वो उदय का कोई निमित्त होता है, तो वहाँ बाहर की कोई सामग्री होती है उसके निमित्त से। तो वो वास्तव में उस सामग्री को तो नहीं भोग रहा है, वो जो भाव उदय में आया है उस भाव को भोग रहा है, बस उस भाव का भोक्ता जीव है। और इसलिए जो भाव पूर्व में किया था वो सफल है, क्योंकि पूर्व में कभी क्रोध किया था, आज वो ही किसी निमित्त से क्रोध मोहनी के रूप में उदय आया है और फिर से क्रोध हो रहा है। जो क्रोध ने क्रोध कराया ये उस क्रोध का फल है, मान ने मान कराया ये मान का फल है। अपनी जाति के भाव वो कराता है, वो इस कर्म का फल हुआ। ज्ञान की उपासना की थी, ज्ञान का अभ्यास किया था और बाद में वो क्षयोपशम के रूप में उदय आता है, तो आपको ज्ञान चढ़ेगा, स्मरण होगा, ये इसका फल। और किसी ने अंतराय डाला था ज्ञान में, आज उसको ज्ञान चढ़ता नहीं है, वो उसका फल। हर एक कर्म का अपना एक फल है।
जिस जाति का कर्म करेंगे उस जाति के संस्कार उदय में आएंगे और उस जाति का फल अपने को हमेशा मिलता रहता है। इसलिए कहा है कि जे जे कई क्रिया छे ते ते सर्व सफल छे। ऐसा नहीं कि हमने कोई भी अभी भाव किया तो किसने देखा, हम किसी के बारे में अंदर अंदर ही हमको खराब भाव आ रहे हैं तो किसने देखा, पता ही नहीं पड़ रहा उसको। सामने जाओ अच्छा अच्छा बोलो उसके साथ और अंदर अंदर गड़बड़ करते रहो, तो जो अंदर हो रहा है ना वो हमारा चारित्र है, उससे हमको फल मिलने वाला है। बाहर से तो आप कुछ भी करो उसका कोई फल नहीं है, तो उसका फल मिलता है, जैसा करते हैं वैसा फल। कभी व्यर्थ नहीं जाता है। इसमें है, इसकी कैटेगरीज हैं कि आप, आपने कोई कर्म किया, भाव शुभाशुभ भाव की बात यहां मुख्य रूप से लेना, अकर्म की बात नहीं लेना, तो बाद में उस कर्म की तीव्रता ज़्यादा कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, उत्कर्षण कर सकते हैं, अपकर्षण कर सकते हैं, संक्रमण कर सकते हैं। ये सब अपन अपने हाथ में है, जीव के हाथ में। पर जो प्रदेश बांधे हैं वो प्रदेश तो आपके उदय में आएंगे ही, भले विपाक का उदय नहीं हो, प्रदेश का उदय तो होगा होगा, और उन प्रदेशों को तो नष्ट कर ही नहीं सकते आप। विपाक को थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते, स्थिति अनुभाग को थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं, और उसमें से जो निकाचित बांध लिया है वो तो भोग नहीं है, उसकी तो उतनी स्थिति और उतना अनुभाग भोग नहीं है। प्रत्येक कर्म करते हैं उसमें हम कुछ निकाचित अंश बांधते हैं। निकाचित कर्म कोई अलग नहीं है, प्रत्येक कर्म में एक निकाचित अंश होता है कि आपने ये कर्म किया, उसमें से जितना निकाचित अनुभाग पड़ गया, आपका स्थिति पड़ गई है, उतना आपको भोगना ही है, भले आप कितनी भी तपस्या करो, वो नहीं जा सकता आपका। इसलिए कहते हैं ना कि ભાઈ આટલો તો ભોગવવો જ પડશે તમે. તમે આટલું બધું કર્યું છે પણ આટલું તો તમને ભોગવવો જ પડશે, એમાં કંઈ ચાલે, क्योंकि वो निकाचित अंश बांध दिया आपने, वो तो भोगना ही, वो तो जैसा बांधा वैसा ही भोगना पड़ेगा। बहुत प्रयत्न करो तो भी आप उस निकाचित अंश को ऊपर नीचे नहीं कर सकते, भोगना ही।
ऐसे इतिहास में बहुत से उदाहरण। अंजना का, सती अंजना का आता है। उसने क्या किया कि वो रानी थी राजा की, उसकी दूसरी सौतन थी, तो सौतन में आपस में होता ही है। <laughs> तो भगवान की प्रतिमा लाई घर में, उसके कक्ष में स्थापित किया, उसको मत्सर भाव आ गया। है पूर्व भाव में, उसके पूर्व उसको मत्सर भाव आ गया। और वो बड़ी रानी थी, वो छोटी थी, तो ये प्रतिमा राजा देखेंगे तो राजा बहुत खुश हो जाएँगे उससे, तो उसको जलन होती है, कोई खुश, इससे खुश नहीं होने चाहिए महाराज, उससे प्रेम बढ़ जाएगा, मेरे से कम हो जाएगा। ऐसे ये मत्सर भाव चलते हैं घर गृहस्थी में सब। बहुत खतरनाक चीज है मत्सर भाव, व्यक्ति का व्यक्तित्व को नाश कर देता है, सर्वनाश कर देता है। और ये अंदर अंदर चलता हो, बाहर तो दिखता ही नहीं। तो उसने उस प्रतिमा को घर से बाहर रखवा दिया, राजा देखे ही नहीं ऐसे, हटाओ उसको। मत्सर भाव इतना बढ़ गया कि ये भगवान है वो भी नहीं दिखा उसको, प्रतिमा है वो भी नहीं दिखा। मतलब जिसके जब मत्सर भाव बढ़ता है ना, तो धर्म अधर्म, सामने कौन है क्या है कुछ नहीं देखता है व्यक्ति, और ऐसे प्रगाढ़ कर्म बाँध लेता है। इतना सा किया था उसने। फिर ऐसे समय में एक साध्वी वहाँ उनके घर पे आई आहारचर्या के लिए, देखा कि ये बाहर भगवान की प्रतिमा रखी है, क्या है, राजा का घर है। तो उसको पश्चाताप हुआ कि माताजी मेरे से गलती हो गई। उसको डांटा, मेरे से गलती हो गई, मैंने मत्सर भाव में ऐसा कर दिया, अब मैं क्या करूँ, प्रायश्चित दो। मैंने कहा तो इसका कोई प्रायश्चित नहीं, तुम्हारी संतुष्टि के लिए मैं भले तुमको प्रायश्चित दे, तुम संतुष्ट हो जाएगी, पर इसका बहुत जबरदस्त कर्म बंद है ये। उत्साह में आकर तो कर तो लिया, कषाय में आकर के अब केवल भोगना बस आपको, और कुछ नहीं, इसका उपाय नहीं। और वो दो घड़ी के लिए जिन प्रतिमा को बाहर रखा था, उसके पति ने उसको 22 साल तक बाहर रखा। <laughs> दो घड़ी के लिए नहीं, 22 साल तक शादी करके लाया पवनंजय, और विवाह करके लाया और महल के कोने में डाल दिया। 22 साल तक सामने तक नहीं देखा उसके।
अब कोई नई पत्नी बना के ला, या तो आप शादी नहीं करते <laughs> पर शादी करी और फिर शादी करके लाए और बदला लेने के लिए 22 साल तक सामने नहीं दिखा उसके। फिर भी उस पहले तो अज्ञानी थी, बाद में तो ज्ञानी हो गई वो। जब अंजना सती के रूप में तो, तो ज्ञानी सम्यक दृष्टि थी, तो उसने उस 22 साल तक के विरह को भी शांत भाव से, निष्ठा नहीं बदली, उस पवनंजय के प्रति निष्ठा नहीं बदली। उसने इतना निष्ठुर और इतना दुष्ट व्यवहार किया पवनंजय ने उसके साथ, परंतु उसने एक निष्ठा नहीं बदली, तो अंत में वो हारा। <laughs> और जितना द्वेष था उतना फिर प्रेम भी, पर वो 22 साल तक सहन करना पड़ा, दो घड़ी का कर्म, ये निकाचित का प्रताप है। और जनरली हम जो देवशास्त्र Guru धर्मात्माओं के प्रति, सत्संगियों के प्रति ये जो करते हैं ना, वो जनरली निकाचित होते हैं, वो आपको भोगना ही है, क्योंकि वो अनंतानुबंधी की श्रेणी में ये सारे कर्म, और वो तो आपको निकाचित है सारे। जगत के सामान्य लोगों से जो करना वो करो, द्वेष करना तो करो, न सामान्य ईर्ष्या करने तो करो, परंतु महात्माओं के साथ नहीं। वहां धर्मात्माओं के साथ, धर्मी जीवों के साथ आपने कर लिया, जाने अनजाने में भी बात खत्म आपकी, वो भोग नहीं। कितने भी बड़े बड़े आंसू निकालो ना, बाद में <laughs> पानी देने वाला कोई नहीं मिलेगा उसको लास्ट में, ऐसी स्थिति आ जाती है। और इस भव में नहीं तो अगले भव में, इस भव में कदाचित पुण्य का उदय हो आपके, खम्मा खम्मा होती हो, बात अलग है, अगले भव में निश्चित मिलेगा। फिर उस समय गए हमारा तो કોઈ દોષ નથી, હું તો જન્મથી લગાવીને આજ સુધી કોઈનું ખોટું વિચાર્યું નથી, पर तूने अभी नहीं विचारा था, ये पहले विचारा। તો કર્મો કર્યા જે આપણે ભૂતકાળમાં જન્મો લઈ, તે કર્મનો ફળ ભોગ્યા વિણ માર્ગ એકે છે। परंतु जब ज्ञान प्राप्त हो जाता है उस समय व्यक्ति निर्भय हो जाता है कि मैंने पूर्व में कितने भी कर्म कैसे भी खोटे किए हो, पर मेरे पास अब समता भाव है, उस समता भाव भी ब्रह्मास्त्र है, उस ब्रह्मास्त्र से मैं कैसे भी कर्म को सहन कर लूंगा। इसलिए राजा श्रेणिक जैसों को नरक का भय नहीं था। उसको पता था कि मैं मर करके नरक में जाऊंगा, किसी को पता हो तो कैसा लगे उसको।
अपने को पता नहीं है क्या पता कौन सी गति में जाएंगे, इसलिए कोई बात नहीं। परंतु किसी व्यक्ति को पता है, भगवान की वाणी में आया, उसने सुना कि तुम नरक में जाओगे, और सम्यक दृष्टि है, इसलिए उसको भगवान की वाणी पे पूर्ण, पूर्ण विश्वास है, संशय भी नहीं है कुछ भी। उसको पता है कि मेरा ये हाल होने वाला है और नरक में दुख कैसे वो भी पता है उसको, तो भी किंचित भी भय नहीं उसको। क्यों भय नहीं? सम्यक दृष्टि है, उसको अपने समत्व भाव पे विश्वास है कि कैसे भी परिस्थिति आ जाएगी, मेरा ज्ञान स्वभाव मेरे पास है। कर्म, कर्म के प्रदेश में आते हैं, मुझे कुछ नहीं करा सकते हो। दुखी होना सुखी होना वो मेरे हाथ में है, कर्म के हाथ में थोड़ी है। ऐसी खुमारी आती है उसमें और ऐसा समत्व भाव आता। कष्ट भले हो, हो जाए, ये कर्म ज्यादा से ज्यादा क्या करा सकते हैं? मुझे कष्ट दे सकते हैं, मुझे दुखी नहीं कर सकते। कष्ट होना और दुख होना में बहुत अंतर। कष्ट तो पुद्गल का विपाक है, बुखार चढ़ा 104 डिग्री, वो कष्ट है। हाथ पैर में दर्द हो रहा है, वो कष्ट है। सिर में दर्द हो रहा है, वो कष्ट है। ये देहाश्रित है कष्ट सारे, पर उस कष्ट में प्रसन्न रहना ये अपने हाथ में। दुखी मत हो, कोई बात नहीं, हो रहा है तो हो रहा है। तो सम्यक दृष्टि ये, कष्ट को बहुत मस्ती से सहन करते हैं, अभ्यंतर दुख नहीं। और उसको भी निर्जरा का कारण मानते हैं कि आकर के जा रहे हैं, जितने भी कष्ट पड़ने उन पड़ जाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो सब जाने के लिए आ रहे हैं। परंतु जाने के लिए कब आएंगे? जब उसमें प्रसन्नता से वो उसको भोगेगा। भोगेगा क्या? वो भोगता ही नहीं, उसको निकाल देता बस केवल, और कुछ नहीं। दृश्य मात्र है। जैसे दर्पण में आग लगती है तो दर्पण उसका अनुभव नहीं करता, दर्पण गर्म थोड़ी हो जाता। ऐसे ही शरीर में बुखार आ रहा है, आग लग रही है, आत्मा गर्म नहीं हो जाता है, <laughs> आत्मा शांत रहता है।
शरीर को कितना भी गर्म होना हो तो हो, आत्मा गर्म नहीं होगा, आत्मा अपनी शांति नहीं खोएगा। आत्मा अपनी शांति को नहीं खोता है, वो ही उसका स्वभाव में रहना है। तो गर्म शरीर गर्म होकर वापस ठंडा भी हो जाएगा, ठंडा होकर वापस भी गर्म हो जाएगा, ये तो होता रहता है, परंतु वो गर्म नहीं होगा। इतना कर लेता है और सब कर्मों को निकाल देता है, दर्पण की तरह अविकारी रहता है। तो उसने कर्म का फल नहीं भोगा, उसके केवल प्रदेशोदय हुए, विपाक उदय नहीं हुआ। क्यों? विपाक का उदय तो तब माना जाएगा जब आत्मा उससे परेशान होगा, रागी द्वेषी होगा, तब माना जाएगा। पर आत्मा तो हो ही नहीं रहा है रागी द्वेषी, तो उसने अनुभव कहाँ कराया? अनुभव तो कराया ही नहीं उसने जरा भी, क्योंकि अनुभव आत्मा करता है। आत्मा में आकुलता व्याकुलता होती है, और जिसके आत्मा में आकुलता व्याकुलता हो ही नहीं रही है तो कर्म ने अपना काम किया ही नहीं। उसके प्रदेश थे, उदय में आकर के चले गए दूसरे के साथ, तो वहां पर ही वो सफल नहीं है। <laughs> ऐसा समझना, ये तो सब अनेकांत से समझने जैसी चीज है। वो सफल रहा है कि नहीं रहा, मतलब प्रदेश उदय हुआ, फल सहित नहीं है वो, विपाक उदय उसका हो, वो सफल नहीं है। तो अगर कर्मों को नहीं भोगना है तो आत्मा में रहो, कोई डर नहीं, जो भी आना है वो आ जाओ। निरर्थक नहीं, कुछ भी भाव निरर्थक नहीं, उसका फल जरूर मिलेगा। हम जो भी अच्छे भाव करते हैं ना, भगवान से प्रार्थना करते हैं, मोक्ष की भावना करते हैं, धर्म की भावना करते हैं, तो वो वो चीजें मिलेगी। भावना कभी भी निष्फल नहीं जाती है। सत्संग की भावना करो, सत्संगी मिलेंगे। सत्पुरुष की इच्छा करो, सत्पुरुष मिलेंगे। धर्म की इच्छा करो, धर्म मिलेगा। मोक्ष की इच्छा करो, मोक्ष मिलेगा। जिसकी इच्छा करेंगे वो मिलेगा। बस इच्छा के अनुरूप अपना पुरुषार्थ होना चाहिए, फिर वो पकेगा और पकने के बाद वो मिलेगा। तुरंत भावना करें तुरंत नहीं मिलता है, वो वो भावना पकेगी धीमे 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 धीमे, और फिर उसका फल मिलेगा। और कोई बुरा भाव किया तो उसका फल भी मिलेगा। क्योंकि मैंने तो आजकल लोगों के ये प्रश्न बहुत होते हैं કે આપણે ધર્માત્મા છીએ ને અહીંયા તો બધું સારું કરીએ ને, જગતમાં લોકો કેટલું ખોટું કરે છે, ये जितना संसार में तो ये देखो राजनेताओं ने ये सारे बॉलीवुड के ये न ये, ये डाकू आतंकवादी न सब और मजे कर रहे हैं, कोई दुख नहीं है उनको जरा भी। जेल में जाते तो जेल में भी फर्स्ट क्लास सुविधा है उनको, एसी की सुविधाएं जेल में भी मिलती है ऐसे लोगों को। तो आ, आप कह रहे हो फालतू में ये सारी चीजें, कोई फल नहीं मिलता है, खाओ पियो मौज करो लूटो, तो ऐसा नहीं है। अभी उनके पुण्य बाकी है, स्टॉक खलास नहीं हुआ उनका, इसलिए उसका उदय चल रहा है। अभी उसका उदय चलता है तो लाख पाप करो आप, आपको उस पाप का फल नहीं मिलेगा। पर जैसे ही पुण्य क्षीण जब होत है, उदय होत है पाप। दाजे वन की लाकड़ी प्रजले आपो। किसी किसी के होते हैं जीवन भर मस्त किया, अंतिम समय जेल में है, अब उसका उदय आया। यहां तो थोड़ा सा ही हो, इसके बाद जो होगा दुर्गति में वो देखने जैसा है, वो और खतरनाक उसका। तो हम अपने साथ ईमानदार रहे कुल मिलाकर के, अपने भाव नहीं बिगड़ने दें, मुख्य बात ये है। सबका फल मिलता है। જે કંઈ પણ કરવામાં આવે તેનો ફળ ભોગવવામાં આવે એવો પ્રત્યક્ષ અનુભવ છે। और वर्तमान में ही भोगते हैं हम कुछ। तो हमको जैसे क्रोध आया तो क्रोध से आकुलता होती है कि नहीं होती है? उसको कौन भोग रहा है? हम वर्तमान में ही भोग रहे हैं उसको। भविष्य में उस संस्कार का उदय आएगा नहीं, वो तो एक अलग बातें हैं, वो तो भोगेंगे ही सारी चीजें, वो तो शायद भोगो कि नहीं भोगो, जला भी सकते हो आप तपस्या से, पर वर्तमान में जो विभाव करके उसकी आकुलता भोगी वो तो वर्तमान का ही फल है और वही तो मुख्य फल है। आत्मा विषमता में आ गया वही तो मुख्य फल है, वही तो नरक है। नरक क्या है? नरक का मतलब ये होता है जहां जीवों की एक दूसरे के प्रति रति नहीं होती है, अच्छे ही नहीं लगते हैं एक दूसरे को, कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, इसका नाम नरक। तो यहां भी क्या हो रहा है अभी, जहां द्वेष हो रहा है, जहां क्रोध हो रहा है, वो नरक ही तो है। मन में नरक चल रहा है, रति नहीं, अच्छा ही नहीं लग रहा है कुछ भी। तो क्रोध हुआ तो आकुलता हुई, तुरंत भोगा हमने उसको। मान हुआ तो विचलन हुआ, तुरंत भोग लिया हमने उसको। माया हुई तो कपट को तुरंत भोग लिया आत्मा ने, तो तुरंत भोग होता है। बाद में परंपरा भोग भी होता है उसका। परंपरा भोग हो कि नहीं हो, तुरंत उसका फल मिल ही गया उसको। इसलिए कोई गुस्से में रहना नहीं चाहता है, कोई विकारों में रहना, टेंशन में कौन रहना चाहे। सब टेंशन फ्री होना ही चाहते हैं, पर फ्री होने का मार्ग पता नहीं है। टेंशन फ्री होने के लिए नई टेंशन बढ़ाते हैं <laughs> क्योंकि टेंशन फ्री होने का रास्ता पता नहीं। अब इसके उदाहरण देते, विष खादाती विष्णु फल, जिससे विष खाएंगे विष का फल मिले। साकर खावाती साकरनो फल, शक्कर खाएंगे तो मिठास अनुभव में आएगी। अग्नि स्पर्श ते अग्नि पर फल, अग्नि को स्पर्श करेंगे तो अपने को उसका फल मिलेगा, गर्म लगेगा। और हिम ने स्पर्શ કરવાથી હિમ સ્પર્શનું જેમ ફળ થયા વિના રહેતું નથી। ठंडे को छूगे ठंडक लगेगी। તેમ કષાયાદિ કે અકષાયાદિ જે કંઈ પણ પરિણામે આત્મા પ્રવર્તે તેનું ફળ પણ થયા થવા યોગ્ય જ છે અને તે થાય છે। अब इधर कषायादि और अकषायादि दोनों, अगर कषायों में प्रवर्तन करेंगे तो कषायों का फल क्या है? आकुलता, वो मिलेगा। और अकषाय भाव वितराग भाव में रहेंगे, समता भाव में रहेंगे तो उसका फल क्या है? निराकुलता, वो मिलेगा। अब हमको क्या चाहिए वो हमको नक्की करना है। अज्ञानी को कषाय प्रिय होता है। अपने वो दादा थे ना, नाम भूल गया मैं, टाडी कबाट वाला, लास्ट में धर्मपुर में रहते थे, स्वाध्याय करते थे, उत्तम दादा, मैं नाम भूल गया, उत्तम दादा। वो एक कहानी बता रहे, अज्ञानी को कैसे प्रिय कर। एक स्त्री को उसकी कोई सांस अथवा कोई होगी, उसके प्रति मत्सर भाव था, तो धर्म सुना, अच्छा लगा उसको धर्म, परंतु उसके प्रति मत्सर भाव रहा करता था। फिर अपने Guru के पास गई, तो महाराज मेरे को सम्यक दर्शन कैसे हो वो बताओ। तो तू सम्यक दर्शन तेरे को हो सकता है, तो वो तेरे तेरे को जिससे मत्सर भाव उसके पास जाके माफी मांग कि मेरे से बहुत गलती होगी, मैं ये गलती फिर से नहीं करूंगी, ऐसा करके तू माफी मांग। તો મહારાજ મારે એવો સમ્યક દર્શન નથી જોઈતું, <laughs> એ એ નથી જોઈતું, ને મળે તો કઈ વાંધો, મારે મોક્ષ નથી જોઈતો. क्या प्रिय है? मान। मोक्ष प्रिय नहीं है, मान प्रिय है, वो नहीं जाना चाहिए बस। ऐसे ही जीवों को अपना मान, अपना कपट, अब ये प्रिय है, बहुत प्रिय है। महाभारत का उदाहरण मैं दो चार बार समझाया। कर्ण को कृष्ण जी ने बता दिया लड़ाई चालू होने के पहले ही हो कि अर्जुन है ना तुम्हारा भाई है, उसको बहुत कष्ट हुआ। कष्ट किस बात का हुआ कि वो कहता है कि आज तक मैं केवल इसी ईर्ष्या भाव से जी रहा था कि कभी अर्जुन से सामना होगा और मैं उसको हराऊंगा और मारूंगा, यही मेरे जीवन का लक्ष्य था। मैं आपने मेरे को मेरे से वो मेरा मत्सर भाव क्यों छीन लिया? <laughs> ये बता करके आपने बहुत बड़ा मेरा नुकसान, अब मैं जीऊंगा क्या, मेरे पास लक्ष्य ही नहीं है जीने का, क्योंकि अब मेरे छोटे भाई के प्रति मैं बाण, जानलेवा बाण तो नहीं चला सकता ना, उसको मार नहीं सकता, अब वो मेरा मत्सर भाव रहा ही नहीं उसके प्रति, क्योंकि आपने बता दिया कि मेरा भाई है, आपने ऐसा क्यों किया, मेरे को संकट में डाल दिया आपने। ये कषाय प्रियता, कषाय चली गई उसका सुख नहीं है उसको, क्यों चली गई? क्योंकि इसी के आधार से अज्ञानियों का जीवन चला करता है। वो इस, इसी के आधार से इच्छाओं से, आकांक्षाओं से, आशाएं से तो जीते हैं सब लोग, और आशाएं छीन लो तो व्यक्ति को ऐसा लगता है कि मर गए। इसलिए संसार में आशाओं के बहुत गीत गाए जाते हैं कि आशा नहीं छोड़नी चाहिए, अंतिम समय तक आशा रखनी चाहिए। ये आशा है, हिम्मत मिलेगा, जरूर मिलेगा, आशा नहीं छोड़ो। वो डॉक्टर कहते हैं भाई अब इसका कुछ नहीं होता है ना, आशा नहीं छोड़वानी आपने, आशा नहीं छोड़ते हो तो फिर दुखी हो, क्योंकि वो तो मरेगा। फिर डॉक्टर ने के सब कुछ कहते मरेगा वो तो, આશા નહીં છોડવાનો આપણે, ભગવાન ઉપર ભરોસો રાખો, આપણે ગુરુદેવ ઉપર ભરોસો રાખો. तो भरोसा वो तो यूं कह रहे कि आशा छोड़ो, पर आपने उन्हीं के नाम से आशाओं को पकड़ रहे हैं। उन्होंने ये थोड़ी कहा कि आप आशाओं को रखो और मैं उस आशाएं पूरी करूंगा, ऐसे थोड़ी कहा। उन्होंने तो ये कहा कि आशाएं छोड़ो, सुख मिलेगा। हाँ, वो तो आशा छोड़ने के लिए कहते, और हम उन्हीं के नाम से आशाएं बना रखी है। ભગવાન ભલો કરશે આપ, અમારા ગુરુદેવ છે ને એટલે અમારું બધું સારું થશે। आपके गुरुदेव आपका काम करने के लिए नौकर है क्या कि आपके काम करेंगे घर गृहस्थी के सारे, आपको ठीक कर देंगे? तो वो डॉक्टर है क्या? आपको पैसे धन संपत्ति ला देंगे तो आपके मुनीम जी है क्या, व्यापार करेंगे सारा? અમારું બધું અમારું ગુરુદેવ ઠીક કરશે। અમારું ગુરુદેવના પ્રતાપથી બધું ઠીક થાય છે। गुरुदेव को समझा ही नहीं है कि वो चाहते क्या है। तो यहां कह रहे कि जो परिणाम करेंगे कषाय अथवा अकषाय, उसका फल निश्चित रूप से होगा। अब हमको नक्की करना है कि हमको क्या करना है। તે ક્રિયાનો आत्मा करता હોવાથી भोगता છે। आप कर रहे हो इसलिए भोग रहे हो, जो करता है वो ही भोगता है, जिसने नहीं किया वो भोगता नहीं। संसार में इस, इस तथ्य को नहीं जानने के कारण से बहुत सारी रूढ़ियां चलती है, धर्म के नाम से रूढ़ी चलती है। बेटा धर्म करता है बाप के नाम से, हमारे पिताश्री ने आत्मा ने शांति મળશે, ऐसा करके यहां वो पंडितों को जिमाता है <laughs> लोगों को, तो वो ठीक है। ये श्राद्ध वगैरह जो है ना वो ऐसे ही चल पड़े सारे, कि हमारे, हमारे पूर्वज जो, जो अभी है ना कहीं अधर झूल में होंगे तो मुक्त हो जाएंगे हमारे ये करने से, कहीं लटक रहे होंगे। अब ये कोई आत्माएं लटकती नहीं है कहीं बीच में, उसने तो अपनी गति ले ली, वो तो दूसरी गति में मौज कर रहा है, और यहां बैठा उनके नाम से श्राद्ध कर रहा है कि मेरे पिताश्री को, उन पूर्वजों को बहुत शांति मिलेगी, उनको बहुत पुण्य मिलेगा, उनको पिंडदान करना, ये सारी ये रूढ़ियां। तो आप ये करो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका साइंस भी ऐसा था कि मरने के बाद बेटा थोड़ा धर्म कर्म करेगा तो उसको पुण्य लगेगा, परंतु आप ऐसा मानो कि मेरे पिताश्री को लगेगा तो यहां आप मिथ्यात्व का सेवन कर रहे हैं। पुण्य लग रहा है, एक साथ दोनों के आश्रय हो रहा हो। आप जो लोगों को अपने घर पे ला करके भोजन करा रहे हैं, किसी को दान दे रहे हैं उनके नाम से, उससे पुण्य लग रहा है। पर जब आप ऐसा मानते हो कि ये पुण्य का फल हमारे पिताजी को, दादाजी को मिलेगा, तो वहां मिथ्यात्व का सेवन कर रहे हो, अज्ञान का सेवन कर रहे हो। मान्यता ठीक रख के करो, उनके नाम से हमको दान देना है, बस अच्छी बात है, उनके नाम से जो करना वो करो, करना ही चाहिए अपने अपने यहाँ तिथि लिखाते हैं वगैरह, परंतु ऐसा थोड़ी है कि वो फल उनको मिलेगा।
फल तो जो करता है उसी को फल मिलता है। अब किसी के भी नाम से तो मान्यता गलत है, वो गलत निकाल देना बस। ऐसा थोड़ी है कि मिथ्यात्वी होता है उसको पुण्य नहीं होता है। मिथ्यात्व का सेवन करते करते भी पुण्य तो हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसको, परंतु वो पुण्य फिर पाप में कन्वर्ट हो जाता है, भोगों में लगता है। तो अपने आप को संभाले अपन, अपने भाव है उसका फल भी अपने को है। निमित्त निर्दोष ऐसा कल किसी ने कहा, ऐसा इसको भी अनेकांत से समझना। निमित्त निर्दोष सामने वाले के लिए, स्वयं निर्दोष नहीं है वो। जैसे कोई व्यक्ति किसी को क्रोध कराने के लिए चेष्टाएं कर रहा है, क्रोध उत्पन्न करने के भाव से कोई चेष्टाएं कर रहा है, तो वो जो क्रोध उत्पन्न कराने का दूसरे को भाव है ना, उस भाव से वो निमित्त निर्दोष नहीं है, वो दोषी है, परंतु उसका फल उसको मिलेगा। निमित्त स्वयं अपने लिए निर्दोष नहीं है, निमित्त दूसरे के लिए निर्दोष है। अपने सापेक्ष उसको कोई कोई दोष नहीं, क्योंकि हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा उसने, परंतु वो गलत भाव कर रहा है किसी का निमित्त बन के, तो वो उसका जरूर बिगाड़ रहा है और उसका फल उसको है। इसलिए निमित्त का फल नहीं है, परंतु हमारे निमित्त बनने का जो भाव है ना, उसका फल हमको है। ऐसे अपने आप को संभालना चाहिए। यहां बैठ करके कोई सबको डिस्टर्ब कर रहा है, तो जो डिस्टर्ब हो रहे हैं ना, उनके लिए तो वो निर्दोष है, क्योंकि उनके कर्म का उदय है और वो अपनी गलती से डिस्टर्ब हो रहे हैं। आप उसकी तरफ ध्यान क्यों देते हो? परंतु उस व्यक्ति को डिस्टर्ब करने का जो भाव है ना, उससे वो दोषी है। इससे कर्मबंध उसको उसके भाव का हो रहा है। ये डिस्टर्ब हो रहा है इसलिए नहीं हो रहा है। मैं डिस्टर्ब हूं अथवा मैं डिस्टर्ब नहीं हूं, पर उसने तो डिस्टर्ब करने के भाव किए अथवा ऐसा प्रमाद किया, इसलिए उसको फल उसका मिल गया। इसलिए निमित्त पर की अपेक्षा निर्दोष है, स्व की अपेक्षा सदोष है, उसका फल उसको मिलता। ऐसा कर्ता भोक्ता पने को अच्छी तरह से समझ करके अपने आप को निर्दोष रखने का प्रयत्न करना चाहिए। ओ।
દેહ છતાં જેની દશા વર્તે દેહાતી, તે જ્ઞાનીના ચરણમાં હો વંદન અગણી, તે જ્ઞાનીના ચરણમાં હો વંદન અગણી. સદગુરુ પરમ Krupaludev ત્રિલોકના નાથ કી જય, સબ સંતન કી જય, આનંદ ઘન. ઓમ. સૂત્ર સૌ સાથે. હું આત્મા છું, આપનો સેવક છું, સૌનો મિત્ર છું. હું આત્મા છું, આપનો સેવક છું, સૌનો મિત્ર છું. હું આત્મા છું, આપનો સેવક છું, સૌનો મિત્ર છું. ઓમ શાંતિ શાંતિ શાંતિ. જય સદગુરુ.